तमिलनाडू के कारेकारी CM पनीर सिल्वम ने जैल अलिता की समाधी पर ध्यान से उटने के बाद विस्फोटक बयान दिया आपको बताते कि पनीर सिल्वम ने शशीकला के खलाफ खुला विद्रोग गट हुए कहा कि अम्मा मुझे CM बनाना चाहती थी लेकिन मुझे कारवाई की धमकी दे कर सिफा दिलाया गया है शशीकला की CM दावेदारी को लेकर तमिलनाडू की राजनीती में मचे बवाल पर पहली बार कारेकारी CM पनीर सिल्वम ने सर्विजनिक वयान दिया उन्हें कहा कि अगर राजन और पार्टी के कारेकरता मेरे साथ हैं तो मैं अपना इस्तीफा वापस ले लूगा